हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Online Study with Dk में। दोस्तों इस वीडियो में हम पर्यावरण अध्ययन के प्रश्नोत्तर करेंगे क्योंकि ये आपके आगामी परीक्षाओं में भी पूछे जा सकते हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखना और अगर आपको ये वीडियोस पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करना और अपने फ्रेंड्स का शेयर करना। तो फ्रेंड्स देर ना करते हुए अपने क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं। तो इसमें जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन से पर्यावरणीय मुद्दे हैं। तो हमारे जो विकल्प हैं वो भी आप अच्छे से देख लीजिए। तो पहला जो विकल्प है वो है जल संरक्षण, दूसरा है कचरा निस्तारण, तीसरा है जनसंख्या वृद्धि। तो ये जो हमारे विकल्प हैं तो इनमें से बताना है कि कौन से हमारे पर्यावरणीय मुद्दे हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा डी ऑप्शन, क्योंकि इसमें जल संरक्षण, कचरा निस्तारण और जनसंख्या वृद्धि ये तीनों ही पर्यावरणीय मुद्दे कहलाते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो है भारतीय प्रायद्वीप क्षेत्र में निम्नलिखित राज्य सम्मिलित हैं। पहला है ओडिशा, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश, दूसरा है तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश, तीसरा है पश्चिम बंगाल, ओडिशा और आंध्र प्रदेश, चौथा है महाराष्ट्र, गुजरात और गोवा। तो उसमें जो पूछा है कि भारतीय प्रायद्वीप क्षेत्र में निम्नलिखित राज्य सम्मिलित हैं, तो कौन से राज्य सम्मिलित हैं? तो इसमें है तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा बी ऑप्शन। अगला जो क्वेश्चन है वो है kvs एकीकरण है। ईवीएस की जो फुल फॉर्म है वो है इन्वायरमेंट स्टडीज़, ठीक है, ये याद रखना। तो kvs एकीकरण है तो इसके जो विकल्प है वो है पारिस्थितिकी, विषाणु विज्ञान और विज्ञान का, विज्ञान और सामाजिक अध्ययन का, विज्ञान सामाजिक अध्ययन और पर्यावरण शिक्षा का, पर्यावरण विज्ञान और सामाजिक अध्ययन का। तो फ्रेंड्स ईवीएस एकीकरण है विज्ञान, सामाजिक अध्ययन और पर्यावरण शिक्षा का, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी ऑप्शन। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है अशुद्ध जल को शोधित किया जाता है, जो हमारा इम्प्योर वाटर है उसको प्योर कैसे किया जा सकता है? तो पहला है अवांछित रसायन हटाकर, दूसरा है जैविक संदूषक हटाकर, तीसरा है गैसों को हटाकर, चौथा है ये सभी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ये सभी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है निम्नलिखित में से कौन हमारे पर्यावरण के अपघटन के लिए उत्तरदायी नहीं है, रिस्पॉन्सिबल नहीं है। तो फ्रेंड्स बताना है आपको, जो पहला जो विकल्प है वो है ठोस अवशिष्ट फेंकना, दूसरा है वनोन्मूलन, तीसरा है वनारोपण, चौथा है जीवाश्मी ईंधन का उपयोग। तो कौन से हमारे पर्यावरण के अपघटन के लिए उत्तरदायी नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी ऑप्शन, वनारोपण। अगला जो क्वेश्चन है वो है रमन को उसके पड़ोसी ने चार किलो आंवला उपहार में दिया, वह मुरब्बा बनाने की योजना बनाता है, उसे किस तकनीक को अपनाने की ज़रूरत है? पहला है संरक्षण, दूसरा है परिरक्षण, तीसरा है अपघटन, चौथा है पाश्चुरीकरण। तो उसे किस तकनीक को अपनाने की ज़रूरत है? तो उसे है परिरक्षण की।
अगला जो क्वेश्चन है वो है पृथ्वी पर ऊर्जा का चरम स्रोत है पवन, सूर्य, पौधे या जानवर। तो पृथ्वी पर ऊर्जा का चरम स्रोत है तो वो है सूर्य। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है कांटेनुमा पत्तियों को दर्शाकर एक शिक्षक किस प्रकार के पौधों के बारे में पढ़ा रहा है? पहला है स्थलीय, दूसरा है जलीय, तीसरा है उभयधर्मी, चौथा है मरुस्थलीय। तो जो शिक्षक है वो किस प्रकार के पौधों के बारे में पढ़ा रहा है? तो वो पढ़ा रहा है मरुस्थलीय पौधों के बारे में। अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी स्वयं के नीड़ का निर्माण नहीं करता? कि इनमें से कौन सा पक्षी है जिसके जो स्वयं के नीड़ का निर्माण नहीं करता, खुद का घोंसला नहीं बनाता? तो उसका जो राइट आंसर होगा वो आपको बताना है। तो पहला है कौवा, दूसरा है कोयल, तीसरा है गोरैया, चौथा है बुलबुल। तो फ्रेंड्स कौन सा पक्षी है? तो वो है कोयल। कोयल अपना खुद का घोंसला नहीं बनाती, वो कोए के घोंसले में अपने अंडे रखती है। तो कोया जो होता है वो कोयल के अंडों को भी खुद के अंडों के साथ सेता है। ठीक है, तो उसका जो राइट आंसर होगा वो होगा कोयल। निम्नलिखित में से कौन सा महासागर ऑस्ट्रेलिया के पश्चिम में और अफ्रीका के पूर्व में स्थित है? प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अटलांटिक महासागर या दक्षिणी महासागर। तो कौन सा महासागर है जो ऑस्ट्रेलिया के पश्चिम में और अफ्रीका के पूर्व में स्थित है? तो वो है कौन सा है? हिंद महासागर। सॉरी, हाँ जी, कौन सा है? हिंद महासागर। चलते हैं आगे। रेशम की रासायनिक प्रकृति है कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन या वसीय अम्ल। तो रेशम की रासायनिक प्रकृति है तो वो है प्रोटीन। निम्नलिखित में से निम्नलिखित पौधों में से कौन सा वृक्ष का उदाहरण है? तो कौन सा वृक्ष का उदाहरण है? बरगद, गुलाब, मेहंदी या तुलसी। तो जो वृक्ष का उदाहरण है तो वो है बरगद। आगे है, कौन सी प्राकृतिक आपदा नहीं है? भूकंप, शॉर्ट सर्किट से लगी आग, सुनामी या चक्रवात। तो इसमें पूछा है कि कौन सी प्राकृतिक आपदा नहीं है, नेचुरल नहीं है, तो वो है शॉर्ट सर्किट से लगी आग। किस सिंचाई प्रणाली से सर्वाधिक जल संरक्षण होता है? कि कौन सी सिंचाई प्रणाली है जिससे जल संरक्षण होता है, जल को बचाया जा सकता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो आपको बताना है। तो वो है पहला चड़स, दूसरा है ट्यूबवेल, तीसरा है बूंद सिंचाई, चौथा है फव्वारा। तो कौन सी सिंचाई प्रणाली है? तो वो है ड्रिप इरिगेशन, बूंद सिंचाई। ठीक है, आगे चलते हैं। वायु प्रदूषण से नहीं होते हैं तो पहला है पाचन तंत्र से संबंधित रोग, दूसरा है कैंसर, तीसरा है श्वसन संबंधी रोग, चौथा है इमारतों का क्षय। तो फ्रेंड्स वायु प्रदूषण से नहीं होते तो वो क्या नहीं होते? तो वो नहीं होते कि पाचन तंत्र से संबंधित जो रोग होते हैं वो वायु प्रदूषण से नहीं होते। ठीक है, ए ऑप्शन राइट है। प्रकाश संश्लेषण क्रिया के पादपों द्वारा वातावरण से कौन सी गैस अवशोषित की जाती है? ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड या जलवाष्प। तो प्रकाश संश्लेषण क्रिया के पादपों द्वारा वातावरण से कौन सी गैस अवशोषित की जाती है? तो वो है कार्बन डाइऑक्साइड गैस। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है कीटभक्षी पादप जिस मृदा पर उगते हैं उसमें कौन सा तत्व नहीं होता? नाइट्रोजन, कार्बन, सल्फर या पोटाशियम। तो इनमें से कौन सा तत्व है जो नहीं होता? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ए ऑप्शन, नाइट्रोजन। आप बालकों के साथ चना अंकुरण की गतिविधि करते हैं जिसमें प्रत्येक बालक भिन्न भिन्न परिस्थितियों में अंकुरण का प्रयास करता है। पहला है केवल हवा में, दूसरा हवा और पानी में, तीसरा पानी में पूरी तरह डुबाकर। बालक प्राप्त परिणामों को अपनी कॉपियों में अंकित करते हैं, विश्लेषण करते हैं और निष्कर्षित करते हैं कि अंकुरण के लिए पानी और हवा दोनों आवश्यक हैं। इस गतिविधि में निम्नलिखित में से किस कौशल से बालकों का परिचय नहीं होता? तो कौन से कौशल का परिचय नहीं होता? पहला है अवलोकन, दूसरा है वर्गीकरण, तीसरा है उन्नतिकरण, चौथा है तार्किकता। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा, क्योंकि इसमें अवलोकन भी हो रहा है, वर्गीकरण भी बच्चे कर रहे हैं और उन्नतिकरण भी हो रहा है, तो इसमें तार्किकता का कोई भी कौशल विकसित नहीं हो रहा, ना ही बालक उससे परिचय परिचित हो रहे हैं। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा डी ऑप्शन, तार्किकता। तर्क वितर्क तो वो कर ही नहीं रहे हैं ना, तो इसलिए डी ऑप्शन राइट होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा डी ऑप्शन। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी खाद्य श्रृंखला घासीय मैदान की नहीं है? पहला है कीट, मेंढक, सांप, दूसरा है खरगोश, लोमड़ी, शेर, तीसरा है प्लावक, मछली, व्हेल, चौथा है चूहा, सांप, गिद्ध। तो फ्रेंड्स इसमें से कौन सी खाद्य श्रृंखला घासीय मैदान की नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी ऑप्शन, प्लावक, मछली और व्हेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वनस्पति के बीज हम खाते हैं? गाजर, मक्का, केला या मूंगफली। तो कौन सी वनस्पति है जिसके बीज हम खाते हैं? तो उसका जो राइट आंसर है वो है डी ऑप्शन, मूंगफली की खाते हैं हम। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा जल को असंक्रमित करने में सहायक नहीं है? तो पहला है निस्पंदन मीन्स छानना, क्लोरीन गोलियां, फिटकरी या उबालना। तो इनमें से कौन सा है जो जल को असंक्रमित करने में सहायक नहीं है? तो वो है छानना। विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, ये तो सभी को पता है, ये तो कॉमन है, ये तो ऑल एग्जाम में पूछा जाता है। 5 जून को, 1 मई को, 21 जून को या 7 अक्टूबर को। तो विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है 5 जून को। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है पर्यावरणीय अध्ययन का उद्देश्य है।
स्थानीय पर्यावरण, पर्यावरणीय मुद्दों के प्रति समझ उत्पन्न करना, वैश्विक पर्यावरण पर्यावरणीय मुद्दों के प्रति समझ उत्पन्न करना, पर्यावरण के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण उत्पन्न करना या उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा डी ऑप्शन, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है, प्राकृतिक संसाधन होते हैं तो कौन से हैं? जल, खनिज, लकड़ी, ये सभी। तो प्राकृतिक संसाधन ये सभी हैं, ये जल भी है, खनिज भी है और लकड़ी भी है। आगे है, निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का वैकल्पिक स्रोत है? लिथियम बैटरियाँ, सोडियम लैंप, जल ऊर्जा या एलईडी। तो कौन सा पूछा है इसमें? ऊर्जा का वैकल्पिक स्रोत। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सी ऑप्शन, जल ऊर्जा। निम्नलिखित में से कौन से पक्षी के नर व मादा दिखने में समान होते हैं? तो किसके होते हैं बताना है, बुलबुल, कोयल, गोरैया, मधुखोरा। तो कौन सा पक्षी है वो जिसके नर व मादा दिखने में समान होते हैं? तो वो है बुलबुल। निम्नलिखित में से विषम को, विषम को चयनित कीजिए, इनडिफरेंट है जो, तो इसमें से कौन सा है जो इसमें से ओड है? सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा या प्राकृतिक गैस। तो देखने से पता लग रहा है जो हमारी प्राकृतिक गैस है ये इन तीनों में से डिफरेंट है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी खुराक में प्रोटीन आधिक्य में नहीं है? इनमें से कौन सी खुराक है जो जिसमें प्रोटीन सबसे ज़्यादा नहीं होता? पनीर में होता है, दालों में होता है, मांस में होता है, ठीक है, लेकिन शुद्ध घी में प्रोटीन आधिक्य में नहीं है, ठीक है। तो उसका जो राइट आंसर है वो है सी ऑप्शन, शुद्ध घी। श्रमिक मधुमक्खी अन्य मधुमक्खियों को भोजन के स्रोत की दिशा ज्ञात कराती है, तो कैसे कराती है? भिन भिनाकर, नृत्य के द्वारा, रासायनिक संकेतन द्वारा या स्पर्श द्वारा। तो कैसे? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा बी ऑप्शन, नृत्य के द्वारा। ग्रामीण क्षेत्र में गोबर का प्रयोग झोपड़ी की दीवारों एवं फर्श को लीपने के लिए किया जाता है, जिससे वे चिकनी रहे, घर्षण हेतु खुरदरी हो जाएं, दीवारों एवं फर्श का प्राकृतिक रंग हो या कीट दूर रहे। तो किस लिए कराया जाता है? तो कराया जाता है कि जिससे कीट दूर रहे। तो फ्रेंड्स यही थे आज के हमारे questions. I hope you like this video. If you like this video so please do like, share and subscribe. Till then bye bye, रब रखा, जय भोलेनाथ।